हेलो friends, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। Welcome to my new vlog. ये संडे का व्लॉग है। अपनी फैमिली के साथ गई थी मंदिर। जैसे आप सबको पता ही है, छुट्टी का दिन होता है तो मैं मंदिर जाना ही प्रेफर करती हूँ, क्योंकि बाकी दिन इतना टाइम नहीं मिल पाता है। मैं तो रोज़ ही जाती हूँ, बट हस्बैंड को, मेरे बच्चे को वो स्कूल जाते हैं, वो हस्बैंड जा, मेरे जो है वो ऑफिस जाते हैं, तो टाइम नहीं मिल पाता। वो भी बच्चा मेरा स्कूल गया होता है तो उसे टाइम नहीं मिल पाता। कभी कभी मॉर्निंग में भी उसको अगर थोड़ा टाइम होता है तो घर के पास ही मंदिर ले जाती हूँ मैं। मंदिर जाना अच्छा होता है। जैसे हमेशा मैं आपको कहती हूँ, जहाँ भी आप जिनको भी मानते हैं वहाँ ज़रूर जाया करिए। थोड़ा सा टाइम निकाल के ईश्वर से मिलना, उनसे बातें करना, उनके दर्शन करना बहुत अच्छा लगता है। तो घर के आसपास तो हम जाते रहते हैं, बट ये जो दूर के मंदिर है हमारे घर के आसपास थोड़े दूर जो बने हुए हैं वहाँ भी मैं जाती हूँ। अच्छा लगता है यहाँ की पॉजिटिविटी देखकर, बहुत अच्छा फील होता है। कुछ अलग अपनी लाइफ में करते रहना चाहिए, मंदिर ज़रूर जाना चाहिए, जहाँ भी जिन्हें माने उनके दर्शन ज़रूर करने चाहिए। तो मैं यहाँ अपने हस्बैंड के साथ आई मंदिर। बहुत बड़ा ये माता का मंदिर है, बहुत अच्छा मंदिर बना हुआ है ये, बहुत बड़े स्पेस में है, पार्क जैसा भी बहुत बड़ा यहाँ बना हुआ है। बहुत लोग आते हैं, माता का बहुत बड़ा मंदिर है ये, दर्शन करने आते रहते हैं यहाँ पे लोग। तो देव दीपावली भी है, सो संडे और मंडे दो दिन, दोनों दिन देव दीपावली है। तो ये दिन के दिन मैं, दिन में जो मैंने आपके साथ शेयर किया ये माता का मंदिर है। और अभी आगे मैंने जो आपके साथ वीडियो शेयर की है वो शाम की है। तो शाम को इतने दिए जला रहे हैं, लाइटिंग वगैरह खूब की हुई है। आगे मैंने आपके साथ जैन मंदिर की वीडियो शेयर की है। जैन मंदिर है ये चांदनी चौक में। तो वहाँ मैं मंदिर और गुरुद्वारे गई थी, वहाँ से गुरुद्वारे जा रही थी तो ये मंदिर मुझे बहुत सुंदर लगा, बहुत प्यारा सजा हुआ था ना, शाम का टाइम था, थोड़ा रेस्ट करके गए थे हम। तो ये देखिए कितना प्यारा सजा हुआ है, दूर से ही अलग सबके सब लोग बस देखते ही जा रहे थे। ये मंदिर आज बहुत सुंदर लग रहा था, देव दीपावली के दिन बहुत ही प्यारा सजाया हुआ था, बहुत सुंदर लग रहा था ये मंदिर। तो मैंने इसकी मेमोरी भी आपके साथ कैप्चर करके शेयर की है। बहुत अच्छा लगता है मंदिर वगैरह ऐसे सजे होते हैं, दर्शन करना, भगवान को देखना बहुत अच्छा लगता है। मुझे ज़्यादातर मंदिर आना ही पसंद है। जब भी छुट्टी होती है तो मैं मंदिर गुरुद्वारे ज़रूर जाती हूँ। वैसे मार्केट भी जाती हूँ, पर यहाँ पे आके कहते हैं ना, जितना सुकून शांति भगवान के पास थोड़ा वक्त बिता के मिलती है वो कहीं नहीं मिलती। आप चाहे कहीं भी जाएं आपको वो शांति नहीं मिलेगी जितनी आप भगवान के साथ मिलती है। तो मुझे शुरू से ही, शादी से पहले से ही शौक़ है, जब भी मुझे समय मिलता है गुरुद्वारे या मंदिर ही जाना पसंद करती हूँ मैं। अब शादी के बाद भी मेरा यही नियम है कि सबको लेकर मैं मंदिर या गुरुद्वारे आ जाती हूँ। यहाँ पे मंदिर के दर्शन किए थे, उसके बाद इस मंदिर के साथ ही बना हुआ है गुरुद्वारा, शीशगंज साहिब गुरुद्वारा है। तो बाबा जी का बर्थडे है, बहुत प्यारा सजा हुआ था वो गुरुद्वारा भी, दर्शन किए थे हमने। यहाँ देखिए ये जैन भगवान है, जैनी लोग जिनको मानते हैं वही है ये पार्श्वनाथ भगवान जी। मेरे साथ दर्शन कीजिए आप। मेरे बेटे ने भी आज पहली बार मतलब लाई थी, छोटा था ना तब इतनी समझ नहीं थी तो पहली बार दर्शन किए थे, पूछ रहा था, मम्मी ये कौन से भगवान है? वही होता है ना, हम बच्चों को जितना दिखाते हैं, जितना समझाते हैं, वो उतना ही सीखते हैं अपनी लाइफ में। बच्चे जो हैं वो कोरे कोरे कागज़ की तरह होते हैं, जितना भी हम उसमें लिखते जाएँगे वही उन्हें याद रहता है। इसीलिए अच्छे संस्कार देना बहुत ज़रूरी है और आजकल का ज़माना तो बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो जितना हो सके भगवान से जोड़ के रखें अपने बच्चों को, क्योंकि बुद्धि भगवान ने ही देनी है। जितना हम भगवान से जुड़ते हैं, पॉजिटिविटी आती है लाइफ में और मन जो है वो सही रहता है। तो अपने बच्चों को भगवान से, कथाओं से जोड़ के रखना चाहिए। तो मैं घर पे भी उसे कथा सुनाती हूँ, लगाए रखती हूँ भागवत गीता, सुनता है वो। यही होता है ना, संस्कार यही होते हैं। पहले की फैमिलियाँ बड़ी होती थी, बड़े बुज़ुर्ग बच्चों को सिखाते थे, बट आजकल इतना नहीं है तो बच्चे टीवी से ही सीखते हैं और टीवी में गलत चीज़ें भी हैं और सही चीज़ें भी हैं। आपके ऊपर आप क्या उन, किस चीज़ में जोड़ते हैं बच्चों को। तो मैं अपने बच्चे को बिल्कुल मोबाइल या फ़ोन नहीं देती, बस टीवी पे यही भगवान का लगाए रखती हूँ, वो सुनता रहता है। तो आज दोस्तों आपके साथ ये व्लॉग शेयर किया था मैंने, आज अपनी छुट्टी का छोटा सा व्लॉग शेयर किया था। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। मिलती हूँ आपसे एक नए व्लॉग में। बस यही था मेरा व्लॉग आज का। आगे फिर आपके साथ नई मेमोरी कैप्चर करके शेयर करूँगी। टेक केयर दोस्तों, बाय बाय।